आपके विच्चार में ये सद्यो पुराना रहश्य क्या हो सकता है? क्या परमान उर्चा, थर्मुकुलर उर्चा, न्यूट्रम बम, अंतरिस्की यात्रा? नहीं, ऐसा कुछ नहीं. तब क्या ही ये असाधारन रहश्य? इसका रहश्य भी असाधारन रूप से आसान है. ये रहश्य अत्बूत एवं जादूई सकती है. ये और कुछ नहीं, बल्कि आपका अपना अउचेतन मन है, जिसकी कल्पना कोई भी व्यक्ति नहीं कर सकता. आप अपने अउचेतन मन की छिपी सकती से संपर करके उसे निकालने के तरीक को सीख कर, अपने जीवन को और गतिवान, और धनवान, और स्वस्त और सुखी बन सकते हैं. इसके लिए आपको बहरी ताकत की ज़रूरत नहीं है. यह ताकत आपके पास मौजुद है. आपको उसे भली प्रकार समझ लेना है, ताकि आप जीवन के विभिन्न कार्यों में उसका प्रयोग कर सके. जैसे जैसे आप इस पुस्तट में दिये गए आशान उपाए और प्रतिक्रिया को पढ़ते जाएंगे, वेसे वेसे आपके मनमें वह आवश्य ज्ञान और समझ दारी आजाएगी. आप से एक नई पेड़ना जन्म लेंगे और आप इस नई सक्ति से अपनी आशाओ एवं सपनों को साकर कर पाओगे. अपनी जीवन को पहले से सांदार, विशाल, धनी और उत्तम बनाने के लिए आज ही से फेसला करें. आप के आउचेतन मन के गहिराई में दारी आजाएगी.